Hello everyone, I am Kusum. Welcome to True Government Jobs YouTube channel. आज की इस video में हम बात करने वाले हैं बीएसएनएल की तरफ से आई हुई लेटेस्ट भर्ती की। तो आप सभी ने देखा ही होगा बीएसएनएल की तरफ से एक नोटिफिकेशन है जो कि काफ़ी वायरल हो रहा है, जो कि है JTO की भर्ती 2023 की नोटिफिकेशन, जिसमें कि लगभग 11,705 पदों पर ये भर्ती रहने वाली है। तो इस भर्ती पे काफ़ी सारी video बनी हुई है और काफ़ी ये वायरल भी हो रही है और इसमें डेट भी बताई जा रही है कि लास्ट डेट कब है इसको अप्लाई करने की। तो जैसा कि हमने बताया, इस नोटिफिकेशन में बताया जा रहा है कि 11,705 पदों पर JTO की भर्ती होने वाली है 2023 में। तो बहुत ही बढ़िया भर्ती रहने वाली है, इस पे ऐसा बताया जा रहा है। मैं आपको यहाँ जो बताने वाली हूँ कि ये जो नोटिफिकेशन है, ये जो भर्ती है, ये टोटली फेक है, क्योंकि बीएसएनएल की तरफ से ऑफिशियली भी बताया गया है कि इस तरह की कोई भी भर्ती के लिए उन्होंने कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं की है। क्योंकि JTO की भर्ती, जूनियर टेलीकॉम ऑफिसर की भर्ती जो है काफ़ी समय से बीएसएनएल में नहीं आई है, तो ऐसे में बहुत सारे कैंडिडेट इस भर्ती का वेट कर रहे हैं। तो जैसे ही ये नोटिफिकेशन आया तो ये वायरल हो गया है। अब ऐसे में जो कैंडिडेट्स JTO पोस्ट के लिए वेट कर ले, तो ये उनके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट था इस जॉब को अप्लाई करना। तो पर हम यहाँ बता दें कि ये जो नोटिफिकेशन है ये पूरी तरह से फेक है। चलिए मैं आपको ले चलती हूँ बीएसएनएल के ट्विटर हैंडल की तरफ, जहाँ उन्होंने ऑफिशियली ट्वीट किया है कि ये जो नोटिफिकेशन है पूरी तरह से फेक है। तो ऐसी अभी किसी भी भर्ती के लिए बीएसएनएल की तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। सो चलिए हम देख लेते हैं पहले, फिर इस पर बात करते हैं। ये देखिए, ये हम बीएसएनएल के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर आ गए हैं, जैसे कि आपको दिख रहा है बीएसएनएल ने ट्वीट किया है कि please beware from fake news, this news report about BSNL JTO recruitment 2023 is not true. तो ये न्यूज़ पूरी तरह से फेक है। No such notice advertisement is issued by BSNL. तो बीएसएनएल की तरफ से कोई भी इस तरह का नोटिस और कोई भी इस तरह की एडवर्टाइजमेंट इशू नहीं की गई है। तो you can find authentic BSNL news only on our website bsnlco.in। तो ये कह रहे हैं कि बीएसएनएल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है bsnlco.in, वहाँ पर आपको ऑथेंटिक नोटिफिकेशन बीएसएनएल की तरफ से जो भी रिक्रूटमेंट रहेगी तो वहाँ पर वो जारी की जाएगी।
तो कल ही बीएसएनएल ने ये ट्वीट किया है कि ये नोटिफिकेशन पूरी तरह से फेक है, क्योंकि ये जो नोटिफिकेशन है काफ़ी अच्छी वैकेंसीज बताई गई है JTO की रहने वाली। ग्यारह हज़ार सात सौ पाँच पद है, जो कि अप्लाई करने की लास्ट डेट भी इन्होंने दे रखी है। तो बीएसएनएल ने खुद ये इस पर इसको फेक में डाल दिया है कि ये जो नोटिफिकेशन जिस तरह की ये वायरल हो रही है तो ये पूरी तरह से फेक है। तो आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, बहुत से लोगों ने इस पर वीडियो अपलोड किया है कि JTO की तरफ से इस तरह की भर्ती आ रही है, जो कि ग्यारह हज़ार सात सौ पाँच पदों के लिए रहने वाली है और अप्लाई करने की लास्ट डेट भी बता रखी है। तो ये भर्ती पूरी तरह से फेक है, तो इस पर विश्वास ना करें, क्योंकि यहाँ बीएसएनएल ने खुद बताया है कि उनकी कोई भी अगर इस तरह के नोटिस या एडवर्टाइजमेंट आती है तो आप उनकी ऑथेंटिक बीएसएनएल की जो न्यूज़ है उनकी वेबसाइट B S N L co dot in पर पा सकते हैं। तो आप इस वेबसाइट पर विजिट करके नोटिफिकेशन के बारे में चेक कर सकते हैं। और जैसे कि हमने आपको इनका ट्वीट भी दिखा दिया है कि ये न्यूज़ पूरी तरह से फे, फेक है। तो अगर नेक्स्ट बीएसएनएल की तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन इस तरह का आता है तो आपको उनकी वेबसाइट B S N L dot co dot in पर चेक करना है। या नेक्स्ट कोई भी वैकेंसी किसी भी डिपार्टमेंट से कोई भी वैकेंसी आउट होती है तो आपको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि डिपार्टमेंट की सरकारी वेबसाइट रहती है उस पर विजिट करना है और वहाँ पर उस न्यूज़ की ऑथेंटिसिटी को चेक करना है। तो अभी फ़िलहाल बीएसएनएल की तरफ से ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। जब भी फ्यूचर में कोई इस तरह का नोटिफिकेशन आएगा तो मैं भी अपने इस यूट्यूब चैनल पर उसे अपडेट करूंगी और आपको उसके बारे में इन्फॉर्म करेंगे। और अगर आप बीएसएनएल की तरफ से JTO की रिक्रूटमेंट का वेट कर रहे हैं तो आपको उसे सिर्फ और सिर्फ B S N L dot co dot in पर जाके चेक करना है कि ये न्यूज़ ऑथेंटिक है या नहीं है। तो आशा करती हूँ इस video से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। अगर video आपको पसंद आया हो तो video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस की जानकारी समय पर मिलती रहे। तो आज की video में इतना ही। Thanks for watching.